पढ़ेंगे। ये TENDER यहाँ पे BOQ लिखा है, that means ये BOQ bid है, या ये तो मुझे क्लियर हो गया। BOQ bid, BOQ bid में कोई कैटलॉग नहीं बनाना पड़ता, कैटलॉग का पीडीएफ आपको अपलोड करना पड़ता है। इसमें BOQ specification बोल के आएगा, जिसमें जितने भी प्रोडक्ट है सबके कैटलॉग अपलोड करने पड़ेंगे। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेगा इस TENDER में? एक्सपीरियंस, ओईएम ऑथराइजेशन और कंप्लायंस ऑफ BOQ और एटीसी, वो तो कॉमन है। यह चार डॉक्यूमेंट्स इस TENDER में देना पड़ेगा। एक्सपीरियंस लगेगा दो साल का। एमएसएमई को रिजर्व्ड है एक्सपीरियंस, यदि एज ए ओईएम TENDER भर रहे हो तो आपको रिजल्ट मिलेगा। स्टार्टअप को भी ईयर ऑफ एक्सपीरियंस में रिजर्व्ड है, मतलब विदाउट यदि आप एज ए ओईएम TENDER भर रहे हो तो आप विदाउट एक्सपीरियंस ये TENDER भर सकते हैं। ये TENDER बिड टू आरए में जाएगा और रूल क्या है, H one price bid elimination. H one जो है वो एलिमिनेट हो जाएगा। टू पैकेट बिड है, ओके। थ्री डेज का मिलेगा आपको। TENDER का एस्टिमेट अमाउंट है फिफ्टी लाख, ना फिफ्टी पाँच lakh, three to five, five lakh का, फाइव लाख का बिड है, मतलब पाँच लाख या पाँच लाख के नीचे के बिड में कभी भी ईएमडी और ईपीबीजी नहीं मांगा जाएगा, इसलिए बाय डिफॉल्ट नो होगा। पाँच लाख के ऊपर में ही बायर मांग सकता है। और इसमें एक डॉक्यूमेंट्स है, फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, यस, मतलब आप जो TENDER में अमाउंट कॉस्ट डालोगे वो कॉस्ट का आपको मतलब रेट डिस्क्राइब करना पड़ेगा, जिसका कॉस्टिंग का डिटेल्स प्रोवाइड करना पड़ेगा। ये एमएसएमई और मेक इन इंडिया नो है। और आपको ये स्पेसिफिकेशन दिया है, जो आपका प्रोडक्ट है उसका स्पेसिफिकेशन क्या है, हर एक आइटम का देखो स्पेसिफिकेशन दे दिया है, जो मुझे ये आइटम ये स्पेसिफिकेशन में चाहिए, ठीक है। तो ये मेरा पूरा TENDER का कंडीशन है। हर एक आइटम होगा, मिनिमम BOQ bid है तो मिनिमम पाँच आइटम होंगे ही। एक ये आइटम है, एक ये है, दो, तीन, मिनिमम पाँच, पाँच से मिनिमम फाइव, फाइव से ज्यादा हो सकता है, फोर, फाइव, सिक्स, अरे बहुत है, सिक्स सेवन है, ठीक है। और ये कैसा है देखते हैं, आइटम वाइज इवोल्यूशन है या value wise evolution. Value wise evolution मतलब हर एक आइटम का मुझे ट्रेड कोट करना पड़ेगा। जो मेन मेन अभी इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो मैंने आप लोगों को इस TENDER में क्लियर किया। अब मैं ये TENDER आप लोगों को भर के दिखाता हूँ। सेंतु सरदार बोलिए। सेंतु,
नो सर, नो, ठीक है, क्लियर हो गया।
अब मैं लॉगिन कर रहा हूँ, अभी तक मैंने लॉगिन नहीं किया, TENDER का डिटेल्स पढ़ने तक। अब मैं लॉगिन करके डायरेक्ट TENDER भर के दिखाता हूँ।
ओके, अब मैं लॉगिन कर लिया। TENDER का आईडी मुझे पता है, ये मेरा TENDER का आईडी है। सबसे इजी है TENDER भरना BOQ BID। BID में जाओ, लिस्ट ऑफ बिड या कंटेंट, एग्जैक्ट बिड सर्च में जाना और इसको सर्च कर दो एंड सर्च। ये आ गया आपका एक एस्टिमेट। व्यू कोरिएंडम, यदि कोरिएंडम है इसका तो दिख जाएगा। देखो इस TENDER में क्रिएट रिप्रेजेंटेशन है क्योंकि आज 20 है, 19 तारीख को निकला है। यदि आपको कुछ पूछना है इस TENDER के रिगार्डिंग तो आप पूछ सकते हो, क्योंकि अब इसमें डेट है। इस TENDER में 4 डेज तक का टाइम दिया है, 4 दिन के अंदर कुछ भी पूछ सकते हो, 4 दिन के बाद पूछने को नहीं मिलेगा। 4 डेज का टाइम दिया है। किसके रिगार्डिंग पूछना चाहते हो? इसको आप सप्लाई के रिगार्डिंग, कोरिएंडम के regarding, terms and condition, terms and condition हम कुछ पूछना चाहते हैं, क्या पूछ सकते हैं? सब कुछ तो दिया है इसने। कुछ डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग कुछ भी पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते थे,
सर प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग पूछ सकते हैं?
कोई भी पूछ सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी टर्म्स डालना चाह रहे हैं तो कोई भी प्रोडक्ट सर्विस स्पेसिफिकेशन लिख लेते हैं।
ओके।
फिर हम स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है, स्पेसिफिकेशन not clear,
sir query दो आइटम सर मतलब दो क्राइटेरिया।
मल्टीपल यहाँ पे ऐड कर लो
सर यहाँ कैसे है सर?
और इसको सबमिट कर दो। हमने ये क्वेरी डाल दी है ना।
ओके।
यहाँ पे क्रिएट रिप्रेजेंटेशन लॉग इन कर, कब मिलेगा? डेट रहने के बाद, डेट खत्म होने के बाद ये ऑप्शन निकल जाएगा। यहाँ पे व्यू रिप्रेजेंटेशन आ जाएगा,
ओके।
ठीक है। तो हम यहाँ पे देखो क्वेरी पूछ, अब ये TENDER यदि आप देखोगे तो वहाँ पे आपको रिप्रेजेंटेशन में 4 दिन के बाद आपको क्वेरी और बायर को आंसर। अब मैंने क्वेरी पूछा है तो बायर को आंसर देना पड़ेगा, यदि नहीं दिया तो TENDER ओपन नहीं कर पाएगा और उनको ये नहीं पता चलेगा पूछा है किसने। क्लियर हो गया यहाँ तक? अब हम आते हैं PARTICIPATE। जैसे PARTICIPATE क्लिक करोगे आपको एक पॉपअप मैसेज आएगा, हर TENDER में आएगा। ये मेक इन इंडिया के तहत आ रहा है। क्या आप बॉर्डर शेयरिंग के साथ जो है उनके साथ आप उनका कोई प्रोडक्ट बेच रहे हो? यदि आप यस करते हैं तो उनका पूरा डीपीआईआईटी रजिस्ट्रेशन वगैरह आपको डिटेल्स आपको देना पड़ेगा। नहीं है तो नो, नो और यस। ठीक है, ये ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी का है, ये मेक इन इंडिया के तहत है और ये आपको एक डिक्लेरेशन है। सेव, नो नो यस करके सेव कर देंगे। आगे आपका जितने आइटम है वो आइटम का लिस्ट आ गया। इसके कितने कितने क्वांटिटी है वो आपको बता दिया है। अब इसको करो सिलेक्ट कैटलॉग, अब इसमें आपके पास है ऑप्शन मेक एंड मॉडल और एचएसएन कोड। आप मैंडेटरी नहीं है इसमें कि आपको देना ही है, ऑप्शनल है, आप देना चाहो तो दे सकते हो, नहीं तो सेव एंड कंटिन्यू। हम अभी नहीं बताना चाहते, बाद में बताएँगे कौन सा मैक का और मॉडल देना चाहते हो, तो भी आपका ऑप्शन बोल सकते हो, save, select catalogue, save and continue. ऐसे आपको हर एक आइटम का करना है। ये किस टाइप का बिड के लिए? BOQ बिड के लिए। हर एक टाइप का बिड भरने का तरीका अलग है। ये हम BOQ बिड भर हो गया, इसको करेंगे कंटिन्यू। अब इसमें प्राइस आ गया। यहाँ पे दो आइटम है, आपको एक का सिंगल यूनिट का प्राइस, यूनिट प्राइस डालना है। मान लीजिए हम डालने वाले हैं पंद्रह सौ, ये अठारह सौ, ये वन थाउजेंड एट हंड्रेड, ऊपर वाला fifteen hundred, third twenty three hundred, fourth item one twenty rupees, ये नाइन थाउजेंड, ये one lakh sixty five thousand, ये जो भी आपको लगा नाइन हंड्रेड, आपने रेट डाल दिया। अब ये आपको बता दिया total value three lakh sixty one thousand two forty rupees में आप ये TENDER को कोट करो। हर एक के साथ ये मल्टीप्लाई किया, वो nine hundred into two, one sixty, one lakh sixty five thousand into two, ऐसे करके टोटल आपका वैल्यू जो आ गया थ्री लाख सिक्सटी वन। आपको क्लियर है? यदि आप चेंज करना चाहें तो आप चेंज कर सकते हो। मुझे ये twenty two thousand three hundred की जगह थ्री थाउजेंड में कोट करना है, तो अमाउंट यहाँ पे ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। अब जब अमाउंट आ गया तो हम करेंगे इसको encrypt and save and okay. देखो चला गया, पहला कैटलॉग हो गया, फिर ऑफर प्राइस, अब डॉक्यूमेंट्स। जो भी डॉक्यूमेंट्स बोला गया आपको एक एक डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने को मिलेगा। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे मांगा गया था देखो, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या क्या था, experience, OEM certificate, compliance of BOQ और एटीसी मैंने आपको बोला था रहेगा ही रहेगा। तो यहाँ पे चार ही डॉक्यूमेंट्स आपको फोर डॉक्यूमेंट्स से अपलोड रहेगा, एक्सपीरियंस, ओईएम, कंप्लायंस BOQ और एटीसी। नीचे आपको फाइनेंस डॉक्यूमेंट्स बोला गया था, यदि आप देखेंगे तो मैंने आपको बोला था कि इस TENDER में फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स भी है, तो आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो फिलहाल हम लोग एक डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देते हैं, आप प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। डॉक्यूमेंट्स इसलिए मैंने आपको समझा ही दिया है क्या डॉक्यूमेंट्स आपको रहेगा, वो आप प्रिपेयर करो और बाद में यहाँ पे ऐसे अपलोड। अब आपसे पूछ रहा है आर यू एमएसएमई, मतलब आप मैन्युफैक्चरर हो। BOQ बिड में आपने कहीं डिटेल्स आपसे पूछा नहीं कि आप एज ए ओईएम या TENDER भर रहे हो या रीसेलर।
यहाँ पे जो ओईएम है तो आप ओईएम, रीसेलर हो तो नो। यहाँ पे आपको यस और नो का ऑप्शन दिख रहा है, डिस्प्ले हो रहा है यस और नो। दूसरे टाइप ऑफ बिड में जैसे कि custom bid, product bid, by default ये आपका नो डिसेबल, यस जो है वो डिसेबल हो जाएगा। BOQ बिड में कहीं मेंशन नहीं है कि आप एज ओईएम TENDER भर रहे हो या रीसेलर, इसलिए आपको ये ऑप्शन डिस्प्ले हो रहा है। तो फिलहाल हम नो करते हैं एंड सेव। इस TENDER में ईएमडी नहीं है, इसलिए ईएमडी को हम बाईपास कर लेंगे और वेरीफाई BID PARTICIPATION में चला जाएगा। हमने जहाँ तक TENDER भरा था वहाँ तक ये सेव रहेगा। अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे वहाँ डायरेक्ट हमें वहाँ तक आ जाएगा। आ गया। अब एक्सेप्ट करेंगे, वेरिफिकेशन करेंगे, मोबाइल पे एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा और वेरिफिकेशन कोड डालो, आपका TENDER सबमिट हो जाएगा। सिंपल है BOQ बिड भरना। तो ये पूरा प्रोसीजर है BOQ बिड भरने का। अब आपके कोई डाउट्स है BOQ बिड के रिगार्डिंग तो पूछ सकते हैं।